सरोका कमलनाथ ने आचारे प्रमोद कृष्णम के प्रधानमंत्री मोधी को दिये गए आमंत्रन को लेकर भी बड़ा बयान दिया कमलनाथ से प्रमोद कृष्णम के भाजपा में जोईन होने का सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हर कोई स्वतंत्र है कोई पार्टी से बंधा मध्यप्रदेश के दमोह तहसील जबेरा की ग्राम पंचायत घटेरा के ग्राम चनपूरा में जबेरा जनपत उपाद्ध्यक्ष प्रतिनिधी डॉक्टर सुजान सिंग ने निरीक्षन किया जहां निरीक्षन के दौरान पाया गया कि मुक्तिधाम के पास परकुलेशन टैंक 2022 में स्विक्रित हुआ जिसकी राशी साल 2022 में ही एक लाग की राशी तै की गई थी इसके बाद भी साल 2023 में चार लाग की राशी निकाली गई और बिल पचास हजार के आसपास लगाया गया इस तरह साड़े पांच लाग की राशी बिना निर्मार के निकाल ली गई जिसका मुल्यांकन सब इंजीनियर नितिन असाटी ने किया जो की पूरी तरह से फर्जी बताया जा रहा है देखिए यहां कि लोगों नहीं बताया गिराम चनपुरा के कि हमारे गाव में परकूलेशन टेंक बना हुआ है सांती धाम के पास में और उसके पूरी राशी निकाल ली गई है अब जो कहीं आप जो कि अब देखिए के यहां परकूलेशन टेंक नहीं वना जया है मध़ी प्रदेश में दमो की वनांचल गाउंस साथपुर में मुनी विरंजन सागर महराज ने वनांचल गाउंस साथपुर में चल रहे पंच कल्याडग महा महोतसब के समापन पर विशाल जनसमू को संबोधित किया इस दोरान उन्हें कहा कि जिस सूर्य मंत्र से पाशान भगवान बन जाता है वैसे ही सूर्य मंत्र इंसानों के लिए भी जरूरी है दिन्डौरी में पदस्त उपमंत्री संदीप शुकला के खिलाफ करंजिया जनपत पंचायत अध्यक्षिचरण सिंग धुरवे ने मोचा खोलते हुए कहा कि ग्राम पंचायत में जम कर लूट पाट की जा रही है दरसल उपमंत्री ठेकेदारों की याड में ब्रश्टा चार का आरोप लगा रहे हैं वहीं उपमंत्री की उच्च स्तरिये जाच होनी चाहिए और बंगला का मूल्यांकन होना चाहिए जिससे पता चल पाए कि संपत्ती कहां से आई दिन्डोरी जिले के करंजिया जनपत पंचायत के अध्यक्ष चरण सिंग धुरवे ने मोतरा गाउं पहुचकर निर्माणाधीन सीम राइस स्कूल का निरीक्षन किया और निरीक्षन के दौरान उपमंत्री ने करंजिया जन्पत पंचायत अध्यक्ष चरण सिंग धुर्वे से अभध्रता भी की गौर तलब है कि पूरे घटना करम के बाद करंजिय जन्पत पंचायत अध्यक्षि चरण सिंग धुर्वे ने पुलिस थाना गाड़ा सरई पहुँचकर उपमंत्री के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई है गौलियर के भवरपुरा थानक शेतर इलाके में मौजूद बंदूग की नोक पर नाबालिग आदिवासी के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया है वहीं इस मामले पर थाटी पुर चौराहे पर मुख्यमंत्री मोहन्यादव का पुतला दहन करने की खबर सामने आ रही है जहां योगेश दंडोतिया ने कहा कि जब से मोहन्यादव मुख्यमंत्री बने हैं तब से आदिवासी और दलितों पर अत्याचार हो रहा है मेडिया से बाचीत के दौरान उन्होंने कहा कि भमरपुरा थानक शेतर इलाके में बंदूग की नोक पर एक नाबाली गादिवासी के साथ गैंग रेप की घटना के आरोपियों के घर तोड़े जाए और उनके खिलाफ सक्त कार्रवाई की जाए और उन्हें फासी की सजा दी जाए जाए जब जब बीजेपी की सासना आता है तब तब दलेतों पर अप्टेशार होता है तब अपराद बढ़ता है यह मैंने मैंने सीम साथ से एक मांग ती थी इस लड़की को जो राहत मेंने क्योंकि जिसके परिवार वाले बिखर गए और उसके रीट की हड़ी तूट गई है अस्पटाल बसका इलाज होना चाहिए और उनके मकान तो तूटी गए साथ मैं उन उनको फासी होना चाहिए अंतरराष्ट्रे खेलों में भारत के पदक सौंकों के भीतर रह जाते थे जबकि केंद्र की मोदी सरकार खेलों पर विशेश ध्यान देने के बाद अब लगातार पदकों की संख्या सौ से उपर जा रही है जो प्रदान मंत्री जी की सोच है रखादा है और अब ये खेल भी हमने देखी है अमारी बच्चियां हमारे नौजवान पूर शम्ता से अपने हुनर का प्रदशन करते हैं नर्सिंगपुर में कलेक्टर ने करेली शुगर मिल का निरिक्षन किया जहां उन्होंने किसानों से रूबरू चर्चा कर समस्याय जानी बताया जा रहा है कि कलेक्टर ने जिले की सबसे बड़ी शुगर मिल संयंत्र का मुआयना किया साथ ही उन्होंने गन्ना तुलाई से शक्कर बनने तक की प्रक्रिया की जानकारी भी शुगर मिल प्रबंधकों से ली वहीं कलेक्टर ने मिल प्रबंधक से जुड़े अधिकारी और मालिक मनीश राय से कहा कि किसानों की समस्या जल्द हल हो और किसानों का भुगतान होने के साथ ही याताया ट्रैफिक विवस्था पर भी विशेश ध्यान दिया जाए गौलियर में केंद्री मंत्री ज्योतिरादित सिंधिया ने लालकृष्ण आडवानी को भारत रतन दिये जाने पर कहा कि आडवानी के जीवन की तपस्या जन सेवा रही है आडवानी का संघर्ष काफी ज्यादा अमूल्य रहा और आडवानी का जीवन भारत माता की सेवा को समर्पित रहा और उन्हें भारत रत्न मिलने से वो काफी ज्यादा खुश है आडवानी जी की जीवन की तपस्या जन सेवा रही है अडवानी जी का जीवन संघर्ष का जीवन रहा है अडवानी जी का जीवन भारत माता की सेवा का जीवन रहा है हम सब के सर्वमान्य हैं सर्वश्रेष्ट हैं और आज मन में खुशी और उमंग है क्योंने भारत रतना से सम्मानित किया गया है मध्यप्रदेश में रंगनात ठानक शेत्र के बाबा घाट रोड के पास पुलिस ने दबिश देते हुए एक युवक से 63 लीटर अवैद शराब जबत की है और पुलिस ने रोपी के खिलाफ आपकारी एक्ट के तहट काररवाई की महीं रंगनात ठाना प्रभारी नवीन नामदेव ने बताया कि मुख्विर से मिली सूचना थी कि बाबा घाट रोड के पास एक युवक सफेद रंग की बोरिया में अवैद रूप से शराब लिये हुए है जिसके बाद पुलिस टीम ने बाबा घाट रोड पर घेराबंदी करते हुए दबिश दी और पुलिस टीम ने दो सफेद रंग की बोरियों में 63 लीटर शराब लिये हुए एक युवक को गिरफतार किया है फिलाल पुलिस मामले में जाच कर रही है सवेद रूप से काफी मातरा में सराब लिये पाया गया है जिसके विरुद हमने 34 दो के तैट मामला पंजी बद कर उस मानी नयला के समक्च पेस किया है और इसी क्रम में हमने विगत तीन दिनों में काफी बड़ी कारवाहियां की है जिसमें से दो 34 दो के प्रक्रण है और दो प्रक्रण हैं 34 के सिवनिस जिले के बारगाट तहसील में मौझूद सेवा सहकारी समिती मर्यादित ताखला कला के अंतरगर धान खरीदी केंद्र ताखला से आठ जनवरी से लेकर 19 जनवरी तक ओफलाइन बिल्टी के माध्यम से 28 ट्रक धान का परिवहन किया गया लेकिन खरीदी केंद्र से धान बेयर हाउस में जमा ही नहीं किया गया आरोप है कि धानखरीदी केंदर ताखला में 8 से लेकर 19 जनवरी तक 4 ट्रकों का समान परिवहन के लिए 28 बार प्रयोग किया गया जिसके नमबर प्लेट में भी हेरा फेरी की गई है इसके बाद जिला कलेक्टर ने विभागी अधिकारियों की 5 सदस्य टीम का गठन किया है जिसके प्रतिवेदन के आधार पर मुख्य तीन आरोपियों के खिलाफ मामला दर्च किया गया है फिलहाल पुल इस मामले की जाच पर ताल कर रही है पाया है कि 8,926 कृंटल के हूँ कर जो है उसमें गवन हुआ है जो सपार्ट पर नहीं मिलाय और इस संभल में अपराद कर्मांग 29 बटे 314-420-4701-120-B और 66 C-O 66 D ITF प्रकट पन्जिबत कर दिया गया है तो इसके लिए उन्होंने बताए कि लगवाएश तरक ऐसे हैं जो यह तो वेर हाउस में नहीं पूचे हैं तो उसके लगवाएश तरक ऐसे हैं पूलिस में अपसी विवाद हो गया और आरोपियों को पूलिस ने गिरफतार भी कर लिया है स्थानिय लोगों की माने तो धार्मिक स्थल में तोड़ फोड और निर्मार को लेकर काफी दिनों से यहां विवाद हो रहा था एक पक्ष मंदिर को छोटा रूप देना चाहता था तो दूसरा पक्ष उसी तरह उस मंदिर को बनाय रखने पर किया गया है कि मौले में 40-50 सालों से मंदर है भोले ना संगर वहान का जो सभी पूरे मौला के जल चड़ाते हैं पूजा पाट करते हैं लेडी सेडी वगेरा सभी लोग कुछ तत्वों ने तीन आदमियों ने 5 बजी रास से मंदिर टोड़ना शुरू कर दिया सर हम लोगो पता चला तो पूरे लेंटर बखड़ा दिया था उसके बाद हम लोग सभी वहां पर उनसे हाथ जोड़ा कभी है मंदिर को रोक दो टोड़ना तो वो गारी गानोच करने लगे जो कुछ कर्सा को कर लो क्योंकि वो खुद मलब नो क्रीप है इसलिए लिए रिप्टा पुल प्रकबाड बसुरी मौड़े की और उनका नाम क्या है अंकित अंकित वागली अच्छा सुदामा वागली और भिनुद भागली मामला आया है एस पी आपस बगाईदा ग्यापन विव्ग है क्या कुछ मामला है यह जो मौला है यह बेलापुर बाड तो जिसमें जो पीडि और आरोपी एक ही पच्छके हैं एक ही शमनाई के हैं एक ही जाती के हैं हिंदू है और इसमें रिपोर्ट की गई है और समन में हमने आप प्राधिक प्रकण दर्ज कर लिया है और आरोपी को लटतार कर लिया है मद्यप्रदेश में मोहन सरकार बनने के बाद एक के बाद एक कई कड़े फैसले लिये गये जिसमें खुले में और धार्मिक स्थल से 50 मीटर की दूरी पर मटन चिकन अंडा मशली विक्रे पर पाबंदी लगाए जाने को लेकर प्रशासन को निर्देशित किया गया और इस पुले में अंडे बेचने का काम लगातार जारी है इस पर कई बार स्थानिये लोगों ने अपत्ती जताई और चिंता जाहिर की लेकिन आरोप है कि सामान ये प्रशासन पुलिस और नगरपालिका ने अब तक इस बाबत कोई कार्रवाई नहीं की है चिंदवाड़ा के शियाम टॉकीज में मौजूद एक मकान से पुलिस ने 27 सटोरियों को गिरफतार किया है इनके पास से सटोरियों का शहर जुलूस निकाला गया और इनके पास से नगदी मोबाईल सहीत कई सामान जब्त किये गये है बताया जा रहा है कि पुलिस कप्तान विनायक वर्मा एस पी अवधेश प्रताब सिंग के निर्देशन में सी एस पी अजराना के नेत्रेतों में कोतवाली टी आई उमेश गोहलानी की टीम ने मुखबिर की सूचना पर नरेश सांगवानी नाम के आरोपी को गिरफतार किय जहां पूच्ताश में उसने श्याम टॉकीज में मौजूद एक घर पर घर की जानकारी दी जहां पर दबिश देने के बाद पुलिस ने 27 सटोरियों को गिरफतार किया है फिलाल पुलिस मामले की जांच परताल कर रही है काफी दुरों से श्याम टागिर के पास से अब एद रूप से सट्टा की सुतना लगतार मिलने जी तिमान पुलिस सदिक्षक महोदय द्वारा जो है इस बात को गंभीता से देते हो और पूरी तस्दीक खराए गई जो की सही पाई गई इसमें हमको आजे से किया गया था क आप जो है इसमें वहां अमुख सरगना रहता है और उनकी लड़के आसपास शट्टा परचिया लिखते हैं इसी वें हम अग्विरी लगाते हुए आज जो है नरेश सांगवानी को लालबाग से शट्टा लिखते हुए इसको पकड़ा था जिसने बताया कि यह अर्पेत पिता राकिस माहिल को यह सट्टा पर्ची देता है। सागर में एक फर्यादी ने थाने पर पहुँच कर आत्महत्या का एक मामला दर्च कराया। इस बाबत पीडित ने बताया कि थाना रहली में यह मामला लिख लिया गया है जहां पुलिस ने जाच के बाद पाया कि मृत्तक मांसिक रूप से काफी ज्यादा परेशान था जिससे उसने आत्महत्या कर ली है। दिरांक 12 जन्वरी को सहर्ष खरे नाम के युवक ने फासिल आकर आत्महत्या की थी। इस पे पुलिस ने मर्ग पंजीबद करके जाच की। मर्ग जाच के दोरान कुछ तत्थ हैं जो उसके मॉबाइल उसके काउंट डिटेल और उसके लेंदेन के आकड़े तलासे गए। तो उसमें ये आया कि मर्तक ने कई लोगों से कर्ज ले रखा था। और उक्त कर्ज की जो वसूली है वो उसके आत्भक्त्या की प्रेणना का कारणा बने है। नर्सिंग पूर से एक बार फिर हादसे की खबर सामने आई है जहां गोटे गाउं में ट्रैक्टर से ट्रकराने के बाद एक बाइक सवार छात्र की मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि छात्र बाइक से सरस्वती स्कूल पढ़ाई के लिए निकला था जहां अचानक बाइक और ट्रैक्टर के बीच जोरदार सामने की भिडंत हो गई और मौके पर ही छात्र ने दम तोड़ दिया। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने छात्र को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया जहां डॉक्टर्स ने पहुंचते ही छात्र को मृत घोशित कर दिया। फिलाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। गोली भी चला दी जिसके बाद आननफानन में व्यक्ति के भाई ने नस्दी की अस्पताल में उसे एड्मिट कराया जहां डॉक्टर शर्मा ने प्रात्मी कुप्चार करते हुए गाडरवारा भेजा और फिर जिलास्पताल नर्सिंग पूर के लिए घायल को रेफर कर दि रॉकर गड़ार जिए गाति जैसे दुआ हो गया फॉरा ने ऑनको रॉका आधि कासुनी विवाद हुगा तो यसमां चाइब में लगा है उसके रिकोर्ड पर रदर्श किया गया है जाने ने गोली कि लिए लगीं को निकी यह निके जाग मं तैनी जाहां पुरान एंका ब कहां वोगी लगे ? शाध में साड़े तीर ती पौने चारे टी ती комGroup ळीजेब को नहींटेकती कहा एजी सेम जोड़ाइ झालेष से लेकर आफ्ये वह जाला हो गईतीस से प्राइम टीवी सच साहस सरोकार प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के नित्रत्व में भारत सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना का संचालन कर देश के गरीबों की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की इसी संवेदन शीलता को चारी रखते हुए आज 80 करोड से भी ज्यादा कोशित समाच अगर आप करना चाहते हैं अपने बिजनस को प्रमोट तो इसके लिए आपको चाहिए होगा एक सपोर्ट बहतर स्क्रिप्ट शांदार ग्राफिक्स बहतर विज्वल दिखाएंगे कमार जानकारी पहुचेगे जनजन तक आपका काम करेगा धमार इन सभी चीजों के लिए अब ना हो परेशान ब्रैंड प्रमोशन, मोशन डिजाइनिंग एंड वीडियो एडिटिंग, 2D और 3D अनिमेशन, टेलिविजन टेली कास्टिंग, सोशिल मीडिया वर्क्स, स्क्रिप्ट राइटिंग जैसे कामों के लिए आज ही कॉंटेक्ट करें 9267-925186 पर इसे के साथ ही आप हमें जीमेल भी कर सकते हैं विकास्प्रोडक्शन.gfx.gmail.com पर ब्रेक के बाद स्वागत है आपका प्राइम अध्यप्रदेश में खबर सागर से है जहां गढ़ा कोटा के एक व्यापारी अपनी पत्नी के साथ गुजौरा रोड पर मौजूद दुन्धुनिया दिगंबर मौजूद जैन मंदिर दर्शन करने गए थे और रास्ते में उन्हें तेज रफ्तार डंपर ने टक्कर मार दी बताया जा रहा है कि हाथसे में बाइक सवार दंपत्ती की मौके पर ही मौत हो गई वहीं सूचना के बाद विधायक गोपाल भारगव घटनस्थल पर पहुँचे और हालात का जायजा लिया फिलाल पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और मामले की जाँच शुरू कर दी है सागर जिले में मौजूद सागर सिल्वानी स्टेट हाईवे जैसी नगर थानक शेत्र के हिन खेडा गाओं में देरशाम यात्री बस और डंपर में आमने सामने की टककर हो गई और बताया जा रहा है कि टककर इतनी जोरदार थी कि बस का आगे का हिस्सा पूरी तरह से एक शतिग्रस्त हो गया साथ ही बस में सवार लगबग दो दरजन से ज्यादा यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुँच कर घायलों को बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज में इलाज के लिए भरती कराया फिलाल पुलिस मामले की जाच कर रही है सागर जिले में जैसी नगर के हिन खेडा के पास हुए बस और डंपर की भिडंत में दो जरजन से ज्यादा यात्रे घायल हुए है जहां इस घटना में दो लोगों की मौत की खबर अब सामने आ रही है वहीं मौके पर पहुँचे मंतरी गोविन सिंग राजपूत ने घायलों का हाल चाल अस्पताल पहुँच कर जाना गौालियर के भमरपुरा में नाबालिक से गैंगरेप की घटना सामने आई है जिसके बाद गैंगरेप पीडिता के परिवार ने गाउं छोड़ दिया बताया जा रहा है कि पीडित परिवार के गाउं छोड़ने का सवाल पूछने पर केंद्री मंतरी जियोतीरा दित्य सिंधिया ने कहा कि उन्होंने इस पश्ट रूप से कहा है कि जिन्होंने ये घिनोना काम किया है उनके खिलाफ सक्त से सक्त कार्रवाई होगी और जो लोग ऐसा करने की सोचें तो उन्हें भी दंड दिया जाएगा कि कोई भी व्यक्ति ऐसा करने से पहले सौ बार सोचे मैंने स्पश्ट रूप से कहा है कि ये घिनोनी कृत जिनोंने की है उनके विरुद सक्त से सक्त कार्रवाई होनी चाहिए और जो लोग ऐसे करने तो दूर करने की सोचे भी ऐसा दंड दिया जाना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति ऐसा करने से सोचने में भी हजार लाखों बार नहीं करोडों बार भी न सोच पाए चलिए बहुत बहुत धन्यवाद गौलियर जिले के डबरतानक शेत्र में पुरानी रंजिश के चलते एक युवक की गोली मार कर हत्या कर दी गई बताया जा रहा है कि दो युवकों के बीच दो दिन पहले मार पीट हुई थी इस बात को लेकर बीती रात घर जाकर संदीप यादव पर हमलावर पक्ष ने गोली चला दी और गोली चलने से संदीप यादव की कार में भी गोलियों के निशान देखने को मिले वही एक गोली संदीप के सिर में जाकर लगी जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई पुलिस ने मामला दर्श करते हुए आगे की जाच परताल शुरू कर दी है प्राइम मध्य प्रदेश में इतना ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहे प्राइम टीवी के साथ